आज हम बिल्कुल मुलायम मुंह में घुल जाने वाले दही बड़े बनाएंगे। इतने आसान तरीके से बनाना बताया है कि आप एक बार में ही बिल्कुल परफेक्ट दही वड़ा बनाकर तैयार कर पाएंगे और जिसे भी आप ये खिलाएंगे वो आपकी बहुत तारीफ करेंगे। इन दही वड़ों को बनाने के लिए मैंने ली है 2 कटोरी उड़द की दाल। आप अपने हिसाब से दाल को कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्योंकि उड़द की दाल फूलने के बाद बिल्कुल डबल हो जाती है। अब हम इसे अच्छे से वॉश करेंगे 3 से 4 बार। बिल्कुल अच्छी तरीके से हमें इसे धो लेना है। ये देखिए, मैंने इसे 4 से 5 बार ही अच्छे से धो लिया है। इसका पानी बिल्कुल साफ हो गया है। अब हम इस दाल को 8 से 10 घंटे के लिए फूलने के लिए छोड़ देंगे। दाल जितनी ज़्यादा देर तक यहाँ पर फूलने के लिए छोड़ेंगे उतने ही सॉफ्ट दही बड़े बनकर तैयार होंगे। ये देखिए, दाल अच्छे से फूल गई है, बहुत ही आसानी से टूट गई है। तो आइए दाल को पीस लेते हैं। पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। पीसते टाइम अगर ज़रूरत होगी तो ही हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाएंगे। दही बड़े में और ज़्यादा स्वाद बढ़ाने के लिए हरी मिर्च डालेंगे, थोड़े से दाने जीरे के बीच में डाल देंगे और इसे पीस लेंगे। चलिए, दाल अच्छे से पीस गई है तो अब एक मिक्सिंग बाउल में इसे निकाल लेते हैं। दाल पीसने में ध्यान रखिए कि थोड़ा थोड़ा कर कर ही हमें इसमें पानी मिलाना है, ज़्यादा पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं करना है। अब पिसी हुई दाल में थोड़ा सा सेंधा नमक डालेंगे और हाथों से अच्छे से इसे फेंट लेंगे। करीब 5 से 10 मिनट के लिए हमें यहाँ पर दाल को अच्छे से फेंटना होता है। मैं यहाँ पर दाल को हाथों से फेंट रही हूँ। अगर आप चाहें तो यहाँ पर विस्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। जितनी ज़्यादा दाल फिटेगी उतने ही सॉफ्ट दही बड़े बनकर तैयार होंगे। आप देख पा रहे होंगे जैसे जैसे दाल फिटती जा रही है ये और भी फ्लफी बनती जा रही है और इसकी मात्रा भी बढ़ गई है। तो मुझे दाल को फेंटते हुए टोटल 10 मिनट हो गए हैं। दाल पहले से कहीं ज़्यादा स्मूथ हो गई है। तो अब हम इसे चेक करते हैं कि हमारी दाल बड़े बनाने के लिए तैयार है कि नहीं। ये बहुत ही खास स्टेप होता है दही वड़ों को चेक करने के लिए। तो इसके लिए हमें क्या करना है, एक कटोरी में पानी ले लेना है और जो दाल हमने फेंटी है ना उसको इस पर थोड़ा सा डालकर देखेंगे। ये देखिए, पानी के ऊपर किस तरीके से दाल तैर रही है। इसका मतलब वड़ा बनाने के लिए बैटर बिल्कुल तैयार है।
तेल को अच्छे से गर्म कर लेंगे। उसके बाद हाथों पर थोड़ा सा पानी लगाएंगे और दाल के मिश्रण को थोड़ा थोड़ा सा करके तेल में डालते जाएंगे। आप देखेंगे वड़ा अपने आप से घूमता जाएगा। आप चाहें तो यहाँ पर करछी को इस तरीके से ऊपर ऊपर घुमा दीजिए। दही वड़े बिल्कुल भी आपस में नहीं चिपकेंगे और दोनों तरफ से अच्छे से सिक जाएंगे। बस जब इनका कलर थोड़ा सा सुनहरा होने लगे तो तब हम वड़ों को तेल में से निकाल लेंगे। यहाँ वड़ों को हमें बस इसी कलर में रहने देना है। देखिए बिल्कुल गोल गोल और फूले हुए वड़े बनकर तैयार हैं। एक तरीका और है इन वड़ों को बनाने का। आपने देखा होगा ना, मार्केट के जो दही वड़े होते हैं उसके ऊपर बादाम लगा होता है, तो वो इस तरीके से उन वड़ों को बनाकर तैयार करते हैं। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। अगर आप इस तरीके से वड़ों को बनाएंगे तो कोई कह ही नहीं पाएगा कि आपने घर पर बनाए हैं कि आप मार्केट से लेकर आए हैं। अगर आपको हमारी recipe थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जो पहली बार हमारी वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखिए और वड़ों को अपने आप से सीखने दीजिए। पोनी को इस तरीके से घुमाते रहेंगे तो वड़े दोनों तरफ से अच्छे से सीख जाएंगे। देखिए इनमें बहुत अच्छा कलर आ गया है, तो अब इन्हें तेल से निकाल लेंगे। तो बस इसी तरीके से सभी वड़ों को बनाकर तैयार कर लेंगे। अब हम एक बड़ा खुला बर्तन लेंगे, उसमें पानी डालेंगे और नमक डालेंगे और थोड़ा सा हींग भी इसमें डाल देंगे। इस पानी में हम वड़ों को भिगो कर रखेंगे 15 से 20 मिनट के लिए। सभी वड़ों को इस पानी में डाल देंगे। हाथों से अच्छे से वड़ों को दबा देंगे और फिर इसे ढककर छोड़ देंगे। अब लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और उसमें पिसी हुई चीनी को हम यहाँ पर डाल देंगे और साथ ही में इसमें दही को भी मिला देंगे। अब इसे मिक्सर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसे अच्छे से फेंट लेंगे और लीजिए हमारे वड़े की दही बनकर तैयार हो गई है।
बहुत ही सॉफ्ट वड़े बनकर तैयार हुए हैं। इन्हें अच्छे से निचोड़ लिया है। अब दही डालेंगे। सबसे पहले हमें वड़े में दही डालनी होती है। अच्छे से दही से वड़ों को कवर कर लेंगे। दही के बाद बारी आती है हरी चटनी की, तो हरी चटनी को भी दही वड़ों में डाल लेंगे। और सबसे आखिर में बारी आती है मीठी चटनी की, तो मीठी चटनी को भी दही वड़ों पर अच्छे से फैला लेंगे। बहुत ही टेस्टी दही वड़े बनकर तैयार हुए हैं। आप भी इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। और अब आखिर में हम लाल मिर्च और नमक का एक मिश्रण बनाएंगे और ऊपर से दही वड़ों पर डाल देंगे। ये लीजिए, बिल्कुल सॉफ्ट मुंह में घुल जाने वाले दही वड़े बनकर तैयार हैं। बहुत ही सॉफ्ट दही बड़े बने हैं, आप देखकर ही समझ गए होंगे। एक बार और इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितने सॉफ्ट दही बड़े बने हैं। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें। तो फिर मिलते हैं किसी और नए और easyrecipe के साथ। Thank you for watching.